नमस्कार जी, आप सभी को आपके अपने YouTube channel पे स्वागत है। और जो जो 12th class के बच्चे हैं और जिनका बोर्ड एग्ज़ाम में Political science का पेपर है, उनको बोर्ड के एग्ज़ाम में Political science देना है, तो उनके लिए हम आप सबको बता दें कि 10 Objective Questions जो है एकदम V.V.I वाला, एकदम V.V.I, जो कि 12th class के बोर्ड एग्जाम में पक्का आने की जो संभावना होती है, ऐसे 10 प्रश्न के सीरीज हम आपको Political science, ज्योग्राफी और हिस्ट्री इन सब में लेकर के आते हैं। तो ये आपका Political science यानी राजनीति विज्ञान के सेकेंड सीरीज जो है ये आपका होने वाला है। तो चलिए सेकेंड सीरीज को स्टार्ट करें। इनसे पहले आपको बता दें कि वीडियो के लास्ट में आप सभी क्वेश्चन को एक पेज पे लिखेंगे कि किसका ये ऑप्शन है, किसका बी, आप कहाँ तक चैप्टर पढ़ पाए हैं अभी ऑनलाइन में या ऑफलाइन में, तो आपका कितना स्कोर आता है। 10 ऑब्जेक्टिव कराते हैं पूरे बुक्स से, जिसमें बुक 1 बुक 2 दोनों से क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट वाला है, तो उसमें से आप कितना सही कर पाते हैं, 6 सही कर पाते हैं, ये 7 सही कर पाते हैं, ये आपको वीडियो के लास्ट में स्कोर लिख करके हमें बताना है। चलिए अब हम वीडियो को करते हैं शुरू। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है ये ध्यान से देखेंगे, विश्व वाला जो राजनीति जो चैप्टर है उससे लिया गया है, बड़ा बढ़िया से देखेंगे, ऑप्शन लंबा देख के घबराना कभी आपको नहीं है। तो ये ध्यान से सुनेंगे, पेंटागन क्या है, प्रश्न है पेंटागन क्या है। ऑप्शन 1 है अमेरिका वित्त मंत्रालय का मुख्यालय है, दूसरा संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय है, तीसरा अमेरिकी रक्षा मंत्रालय का मुख्यालय है और चौथा अमेरिका का एक मशहूर विश्वविद्यालय। तो बिल्कुल सही जवाब कर ले। आप पहले लिख लीजिए कि आपके अकॉर्डिंग ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। अगर ऐसा लग रहा है तो हम आंसर बोले उससे पहले वीडियो पॉज करके रोक कर करके और आप ए बी पहले पेज पर लिख लेंगे। अब सही जवाब की अगर हम बात कर लेते हैं तो पेंटागन जो है वो अमेरिका के अंदर अमेरिकी रक्षा मंत्रालय का मुख्यालय है, ठीक है, जहाँ पे हम आपको चैप्टर में बताए थे, पढ़ा रहे थे तब कि यहाँ से एक विमान को ला करके इसी जो है पेंटागन में जाकर करके टकरा दिया गया था, यानी अमेरिकी रक्षा मंत्रालय में ही क्या कर दिया गया था, तो टकरा गया था। ए का यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल जो है वो आपका राइट होगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। तो दूसरा प्रश्न है ये आपका कि सार्क में कितने देश हैं, आपको बताना है सार्क में कितने देश हैं, क्या 5 देश है, 6 देश है, 7 देश है या फिर 8 देश है। तो बिल्कुल जो सही जवाब है, पहले आप जल्दी से लिखेंगे कि आपको कौन सा ऑप्शन सही लगा। अब जवाब सुनेंगे जल्दी से, जो सही जवाब है वो है आपका 8। पहले आप सब जानते हो कि सार्क में जो देश थे वो 7 देश थे, याद रखेंगे, लेकिन अफगानिस्तान के शामिल हो जाने से कुल देशों की संख्या कितने हो गई है, तो 8। तो ये आपका दूसरा का डी ऑप्शन बिल्कुल सही। अब बढ़ते हैं तीसरे नंबर प्रश्न की ओर।
तीसरा प्रश्न है, यूरोपीय संघ की मुद्रा का क्या नाम है? और यूरोपीय संघ की मुद्रा का क्या नाम है? डॉलर है, रूबल है, दिनार है या फिर यूरो है? आप सबको बताए थे यूरोपीय संघ की जो मुद्रा है, चैप्टर फोर में पढ़ना है आपको यूरोपीय संघ के बारे में, सत्ता के वैकल्पिक केंद्र में, और इसकी जो मुद्रा है वो है क्या, तो यूरो है। तो तीन का डी ऑप्शन पूरी पूरी सही हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं फोर क्वेश्चन के ऊपर में। तो फोर नंबर जो प्रश्न है वो है कि विभाजन के समय भारत में कुल राजवाड़ों की संख्या थी। विभाजन के समय भारत में कुल राजवाड़ों की संख्या कितनी है? ऑप्शन वन है पाँच सौ पैंसठ, दूसरा है चार सौ पैंसठ, तीसरा है छः सौ पैंसठ और चौथा है तीन सौ पैंसठ। तो बिल्कुल सही जवाब की बात कर लें कि भारत में जिस समय विभाजन हुआ था आज़ादी के टाइम में उन्नीस सौ सैंतालीस के आसपास में, उस समय जो देसी रियासतों की कुल संख्या थी वो आपका याद रखेंगे पाँच सौ पैंसठ। अलग अलग भूखंड पे अलग अलग छोटे छोटे जो है वो राजा की तरह राज कर रहे थे, ऐसे पाँच सौ पैंसठ जो है वो राजवाड़े थे। तो फोर का आपका ये ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग फाइव नंबर प्रश्न की ओर। तो फाइव नंबर प्रश्न है, हैदराबाद का निजाम उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के विभाजन में क्या घोषणा किया? जब ध्यान सुनेंगे, जो हैदराबाद के जो निजाम थे, जो हैदराबाद को कंट्रोल कर रहे थे आज़ादी से पहले, तो वो क्या कहें उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में विभाजन की घोषणा के टाइम में? आ, ये ऑप्शन है कि पाकिस्तान के साथ रहेंगे या हैदराबाद को हम पाकिस्तान के साथ रखेंगे। ये दूसरा है भारत के साथ रहना पसंद करेंगे, यानी भारत में ही शामिल रहेंगे। तीसरा है स्वतंत्र रहेंगे और चौथा है इनमें से कोई नहीं। सभी प्रश्नों को देखें, जो जो प्रश्न नहीं पढ़े हैं वो चैप्टर में अभी आगे आएंगे तो पढ़ने में आपको और अच्छा लगेगा, जिन प्रश्नों के बारे में थोड़ा बहुत आप जान रखेंगे। तो सही जवाब की बात कर लेंगे तो यहाँ पे ये होगा कि हैदराबाद के जो शासक, जो निजाम थे, जो हैदराबाद को कंट्रोल कर रहे थे, हैदराबाद के रूलर्स टाइप के थे, माने राज करने वाले राजे, तो वो क्या कहते थे कि हम हैदराबाद को स्वतंत्र रखेंगे, यानी तो हम पाकिस्तान में के साथ जाएंगे और ना तो हम हैदराबाद को भारत में विलय करेंगे, हम क्या रहेंगे, स्वतंत्र रहेंगे। चल बात। और बड़ा मुश्किल से हैदराबाद के निजाम वहाँ के क्षेत्र में हम कहानी में बताएंगे कैसे कैसे क्या किया गया, और जिनसे फिर हैदराबाद को भारत में बड़ा मुश्किल से जो है वो विलय कराया गया, भारत में शामिल कराया गया। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा पाँच के ए ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं छठे नंबर प्रश्न की ओर। छठे नंबर प्रश्न बनाना है, बताना है कि दक्षिण एशिया के किस राज्य में माओवादियों ने उथल पुथल मचाई। ये सारे के सारे प्रश्न जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न है, यही एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न जो है वो आपके 12th board में आने की संभावना होती है। इसीलिए घबराइएगा नहीं, भागिएगा नहीं, पूरा कम से कम पूरा का पूरा ही गलती हो जाए चलेगा, लेकिन प्रश्न देखे रहेंगे तो आगे जब भी पढ़ेंगे तो आप इंटरेक्ट हो पाएंगे बहुत बढ़िया से। चलिए अब ध्यान सुनेंगे। दक्षिण एशिया में किस राज्य में माओवादियों ने उथल पुथल मचाई? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल। इसमें से कौन देश के अंदर में, जो कि सबके सब साउथ इंडिया का कंट्री है, दक्षिण एशिया का, तो साउथ एशिया का यानी दक्षिण एशिया का कंट्री है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि कहाँ पे माओवादी उथल पुथल मचाई। तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा आपका नेपाल। नेपाल में माओवादियों ने बहुत उथल पुथल मचाई, जहाँ नेपाल का आप इतिहास पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा गोरिल्ला वगैरह इन सब के बारे में, ठीक है। तो सिक्स के डी ऑप्शन पूरा का पूरा सही। अब बढ़ते सेवन नंबर प्रश्न, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसे प्रश्न को अक्सर बहुत कम बच्चे सही कर पाते, पूरा एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न है। कांग्रेस सिंडिकेट क्या है? आपको बताना है कांग्रेस सिंडिकेट क्या है। ऑप्शन वन है कांग्रेसी मंत्रियों के समूह, दूसरा है आपका कांग्रेस के अंदर ताकतवर एवं प्रभावशाली नेताओं का समूह, तीसरा है कांग्रेस के अंदर विरोधी गुटों का समूह, और चौथा है उपयुक्त में से कोई नहीं। जो ऑप्शन आपको सही लग रहा है वो पहले आप पेज में या कहीं पे लिख लें, उसके बाद सही जवाब की बात कर लें। अब तो सही जवाब आपका होगा कि कांग्रेस के अंदर ताकतवर एवं प्रभावशाली नेताओं का समूह। जब हम आपको पढ़ाएंगे आगे के चैप्टर उसमें पढ़ाएंगे जब कांग्रेस का उत्थान पतन होगा, कांग्रेस कैसे बढ़ा तेजी से, आज़ादी के बाद जब भी चुनाव होगा तो उसमें भारी भरकम बहुमत लेके आएगी, फिर वही कांग्रेस का जो है वो पतन होना शुरू हो जाएगा, कांग्रेस की संख्या धीरे धीरे बहुमत कमने लगेगी और फिर एक टाइम ऐसे आएगा, इंदिरा गांधी के टाइम में बड़ा चुनौतीपूर्ण स्थिति बना रहेगा। और फिर उसी समय में बताएंगे कि कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर दो गुटों में विभाजित हो जाते हैं। तो कांग्रेस के अंदर जो प्रभावशाली और ताकतवर नेता रहते हैं, वरिष्ठ पहले से काफ़ी प्रभाव में होते हैं, जिनके कारण कांग्रेस पार्टी को काफ़ी वोट्स आते थे, उनमें जितने नेता थे वो दिग्गज दिग्गज नेता, कोई नेता तो राष्ट्रीय स्वतंत्रता सेनानी में उनका नाम आ जाता है, आज़ादी के टाइम में काफ़ी योगदान उनका रहा है। तो कुछ कुछ माने पॉपुलर पॉपुलर लीडर्स थे और बहुत ही पुराने लीडर्स थे, वो प्रभावशाली थे कांग्रेस के अंदर में। तो वो धीरे धीरे इंदिरा गांधी को बनाती है प्रधानमंत्री, उनको लगता है कि इंदिरा गांधी लड़की हमारे इशारे से काम करेगी। उसके बाद इंदिरा गांधी अपना रूप दिखाने लगती है और फिर धीरे धीरे ये कांग्रेस दो गुटों में बढ़ जाती है। तो इसी को इसी को कहते हैं सिंडिकेट। जो कांग्रेस के अंदर जो प्रभावशाली नेता थे उन्हीं को क्या कहते हैं, सिंडिकेट। ये अब इससे ज़्यादा आपको बढ़िया तरीके से आपको कंफ्यूजन को दूर कर देंगे, आराम से पढ़ाएंगे आपको जब चैप्टर पढ़ाएंगे तब। तो यहाँ पे अभी ऑब्जेक्टिव के टाइप के आप जल्दी जल्दी देखेंगे। सेवन का डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आपसे कहेगा कि कांग्रेस के, कांग्रेस सिंडिकेट क्या है, तो कहिए कांग्रेस के अंदर ताकतवर एवं प्रभावशाली नेताओं का समूह को सिंडिकेट्स कहते हैं, कांग्रेस के सिंडिकेट्स, ठीक है। तो सेवन के बी ऑप्शन सही है।
एट नंबर प्रश्न को देखेंगे कि भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में। हमारा देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हो गया, तो देश के अंदर पहले चुनाव कभी तो हुई होगी, वो बताना है कब हुआ हो। सही जवाब की बात कर लेंगे तो देखिए चुनाव कराने के लिए हमारे पास चाहिए चुनाव आयोग, और चुनाव आयोग का जो गठन है वो जनवरी 1950 ईस्वी में चुनाव आयोग का गठन हो गया। इलेक्शन कमीशन का गठन हमारे यहाँ हो गया, ऑर्गेनाइजेशन हो गया है कि भाई ये इलेक्शन कमीशन देश के अंदर में चुनाव कराएगी। और इसके पहले जो प्रथम आयुक्त हैं वो सुकुमार सेन, चुनाव आयोग के पहले आयुक्त ये भी पूछे जाते हैं कि कौन थे, तो सुकुमार सेन जो है इसके ये चुनाव, ये इनके चुनाव हो गई थी, सुकुमार सेन, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद अगर बात कर लेंगे तो फिर तो अब देश में वोटर आईडी कार्ड बनने का जो प्रक्रिया था वो चल रहा था कि देश में वोटर आईडी कार्ड बनाना सभी पुरुषों के सभी महिलाओं के चैप्टर के अंदर पढ़ाएंगे कि जब वोटर आईडी कार्ड बनने की प्रक्रिया चल रही थी तो उस समय भारत में जो मतदाता थे यानी जो वोट देने वाले थे मात्र पंद्रह परसेंट ही साक्षर लोग थे। बहुत सारे मतदाताओं का जो वोटर आईडी कार्ड है वो गलत बन के आ गया। तो देश में ऐसा माहौल हो गया कि दूसरी बार जो है कि फिर से जो है कि उनका वोटर आईडी कार्ड बनाना तय हो गया। तीन लाख से ज़्यादा जो है वो चुनाव कराने के लिए उनको ट्रेनिंग दी गई। इसके बाद बहुत सारी बातें आते हैं। जब ये फाइनल चुनाव आयोग अब निर्णय ली कि अब हम देश में चुनाव करा सकते हैं, तब तक जो टाइम आ गया था वो टाइम था अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे। याद रखेंगे अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे की बात कर ले तो अब जो है चुनाव आयोग चुनाव कराने के लिए तैयार हो गया और अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे से देश में चुनाव शुरू हो गया। ये चुनाव कंप्लीट होते होते बड़ा ही ऑफलाइन, बड़ा धीरे धीरे चुनाव होता था, तो ये चुनाव होते होते उन्नीस सौ बावन ईस्वी आ गया, देश में उन्नीस सौ बावन में जाकर के चुनाव कंप्लीट हुए। उसके बाद जो रिजल्ट आने में जो टाइम लगे वो भी लगभग छः मंथ रिजल्ट आने में टाइम लग गए। इस आधार पे हम कहेंगे कि जो फाइनल जब चुनाव होगा तब तो हम कहेंगे ना, जो तो बावन में तो चुनाव होते होते लग गया फरवरी तक, और फिर छः महीना रिजल्ट आने में, यानी कंप्लीट अगर कहें तो भारत में प्रथम चुनाव जो है वो कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। ये आपका सही जवाब होगा आठवां का ए, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये सब आप जान रहे हो चूंकि फर्स्ट बुक से आप सब स्टडी कर रहे हैं। प्रश्न है कि मिखाइल गोर्बाचेव कब सोवियत संघ के राष्ट्रपति बने थे? तो ये जो मिखाइल गोर्बाचेव है सोवियत संघ के राष्ट्रपति कब बने? ऑप्शन वन है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी, उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, या फिर डी है उन्नीस सौ चौरानवे। आप सब जानते हैं कि सोवियत संघ जो है उनके राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव बनते हैं उन्नीस सौ पचास ईस्वी में और इस्तीफा दे देते हैं कब, तो उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। इनके इस्तीफा के साथ ही सोवियत संघ का क्या हो जाता है, विघटन हो जाता है। सारी बातें तो आप पढ़ चुके हैं। तो चलिए यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब क्या हो जाए, उन्नीस सौ पचासी। सोवियत संघ के राष्ट्रपति कब बने मिखाइल गोर्बाचेव, उन्नीस सौ पचासी।
जाते जाते अंतिम प्रश्न आपका दसवां प्रश्न जल्दी से देखेंगे। अच्छा प्रश्न है कि सोवियत गुट से सबसे पहले कौन सा देश अलग हुआ था। जो जो एनसीईआरटी नहीं पढ़ेंगे उनको परेशानी होता है, गाइड वगैरह में देखेंगे तो कभी पोलैंड मिल जाएगा तो कभी आपको अल्बानिया मिल जाएगा, कंफ्यूजन हो जाएगा। चलिए आपको ऑप्शन है पोलैंड, युगोस्लाविया, पूर्वी जर्मनी, अल्बानिया। सही जवाब की अगर बात कर लेंगे तो दसवां के बी ऑप्शन आपका युगोस्लाविया सही हो जाएगा। चैप्टर के अंदर ये चीजें पढ़ा रखे हैं, इसलिए अगर भुतला है तो वहां पर जाके देख सकते हैं। अब आपको बताना है कमेंट कर करके जो हम आपको आज 10 क्वेश्चन कराएं उसमें से कितने क्वेश्चन आप सही कर पाए। आपको लजाना घबराना नहीं है, क्योंकि जो बच्चे अभी 2-3 चैप्टर आगे से पढ़े होंगे, 3-4 चैप्टर पढ़े होंगे, उनसे तो पूरी नहीं बनी होगी, आधा भी लगभग नहीं बना होगा, ये हम उम्मीद करते हैं। लेकिन फिर भी आप अपने ईमानदारी को बताना है, आप अपने ईमानदारी से कितने प्रश्नों को सॉल्व किए वो कमेंट बॉक्स में आराम से आप करें, ताकि हमें भी लगे आपकी तैयारी कैसे चल रही है। और इन प्रश्नों को आप बार बार देखा करिए ताकि ये दिमाग में सेट हो जाए, चूंकि ये एकदम टॉप जो क्वेश्चन होता है V.V.I वाला, एकदम सेलेक्ट करके टाइप करके इसको हम आपके सामने लाते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आपका हम सभी चैप्टर का हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी, ये तीनों चैप्टर का जो है वो ऑब्जेक्टिव लाते रहेंगे। बीच में इकोनॉमिक्स वगैरह का भी ले आएंगे अगर जरूरत लगे तो। तो बाकी हम मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर्स में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, अल्लाह हाफिज, आपका दिन शुभ हो।